चाइना से आई करोना जैसी भ्यंकर महामारी के चलते भारत देश वर पंजाब राज्ये में पूरन लॉक्डाउन जानी कर्फी लगा हुआ है एसे में दिहाडी मेज़ूरों बर रिजाना कमाकर परिवार का पालन पोश्ट करने बालों की स्थिति नाजुक होती जा रही है बहीं देश में कोई भूखा ना सोय मुहिम के तहट केंदर वा राज्ये सरकारें हर जरूरतमंद परिवार तक राशन वा अन्य जरूरी बास्तुएं पहुंचाने के दावे कर रही है परांतु बदोड की तस्वीर कुछ और ही ब्यां कर रही है मज्युके रोड निवासी आज भी सरकारी सहयता के इंतिजार में ठोकने खाने को मजबूर है और बे स्थानिये नागर काउंसल अधिकारियों वो करमचारियों पर सरकारी राशन का बितरन अपने चहतों के लिए किये जाने का अरोप लगाते हुए बताते हैं के उपरोक्त राशन नागर काउंसल अधिकारियों ने मज्युके रोड पर एक घर में रखा हुआ है और अपने चहतों को लाब पहुंचा रहे हैं इसी सबंदी जब नागर काउंसल बदोड के कारे कारी अधिकारी गुर्चारन सिंग्जे बात की गई तो उन्होंने कहा के सरकारी नीमो अनुसार राशन बितरत कर दिया गया है इसके इलाबा उन्होंने कहा के राशन किसी और के घर में बलके हमारे एक करमचारी के घर में ही उतारे गया है उप्रोक्त अधिकारियां दुवारा सरकारी राशन नागर कांसर के कमरों जां किसी अन्य सरकारी इमारत में नहीं रखे जाना और एक घर में उतारे जाना भी अपने आप में प्रशन खड़े कर रहा है सरकारी राशन का इंतियार कर रहे उप्रोक्त गरीब ब्यक्तियों ने सिवल परशाशन से इस प्रती जांच किये जाने की भी मांग की है इस दुख की घड़ी में सरकारी सहाईता के बीच में लीकेज करने बालों पर सरकार को कड़ी से कड़ी कारवाई करनी चाहिए सरकारी राशन आयागा वो कि थे आगा वो मलकीता कौन जी जड़ा नगर काउंसल जसी का जी किन नेक कटे या जी ओटे कानका की या जी का आता जी ऑटा है जी थो नो मिला नी मता जी दे लुट जी अंट जी आप जाट जन चाहिक और की करने जी अज्य साधी बहुत आगेत तुख कर दुख कर देक आया कुए लेक। ओनु आपनों मिली निमिल वी पूम्न कोई गोचीत है। इन हां नाजो का रोड़ती है। तो कि आओ नी मत अप्ता नाम नी अजी रेणू रानी पातनी जी अच्छे एक जड़ा राशन आया सी नागर कॉंसल दे त्रू सरकारी राशन यह तो अड़े तक पहुंचा जा नहीं पहुंचा जी यह जटके एमसी और एमसी अपर्दान बगरा जां यह विला कहरें यह कर सब्सक्राइब कर रहे गया दूरों दूरों देखे बस अग्यों मुड़े उन्देवास के दिया सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें अच्छा ते वो राशन प्या कि थे गजी मलकी जड़ा पहले नागर कॉंसर चमलागी मुद्धि